हेलो स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ और सुरक्षित हैं। बच्चों, आज हम आपके हिंदी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग दो से तीसरे अध्याय को पढ़ने जा रहे हैं। इस पाठ का नाम है हिमालय की बेटियाँ और इसे लिखा है नागार्जुन जी ने। यह एक निबंध विधा में लिखा गया पाठ है। इस निबंध में लेखक ने उन नदियों का वर्णन किया है जो हिमालय से निकलकर सागर तक पहुँचने के मध्य कई रूप धारण कर लेती हैं। लेखक हिमालय की इस यात्रा में नदियों, पर्वतों, बर्फीली पहाड़ियों, हरी भरी घाटियों, गहरी गुफाओं, उपवनों, वनों तथा सागर की प्रशंसा की है। तो इस पाठ को पढ़ते हैं। अभी तक मैंने उन्हें दूर से देखा था। बड़ी गंभीर, शांत, अपने आप में खोई हुई लगती थी। संभ्रांत महिला की भांति वे प्रतीत होती थी। लेखक यहाँ पर हिमालय से निकलने वाली अनेक नदियों के बारे में बता रहे हैं, जो कि संभ्रांत महिला यानी किसी धनी या संपन्न महिला की तरह दिखाई देती है। उनके प्रति मेरे दिल में आदर और श्रद्धा के भाव थे। माँ और दादी, मौसी और मामी की गोद की तरह उनकी धारा में डुबकियाँ लगाया करता, यानी कि उन नदियों में मैं डुबकियाँ लगाया करता। परंतु इस बार जब मैं हिमालय के कंधे पर चढ़ा तो वे कुछ और रूप में सामने थी। मैं हैरान था कि यह दुबली पतली गंगा, यही यमुना, यही सतलुज समतल मैदान में उतरकर विशाल कैसे हो जाती है। यानी कि से निकलने वाली ये पतली पतली नदियाँ समतल धरातल में जब पहुँच जाती हैं तो इनका आकार बहुत बड़ा हो जाता है। इनका उछलना और कूदना, खिलखिलाकर लगातार हँसते जाना, इनकी यह भावभंगी, इनका यह उल्लास कहीं गायब हो जाता है मैदान में जाकर। किसी लड़की को जब मैं देखता हूँ, किसी कली पर जब मेरा ध्यान अटक जाता है, तब भी इतना कौतूहल और विस्मय नहीं होता जितना कि इन बेटियों की बाल लीला देखकर। लेखक यहाँ पर नदियों के विषय में कह रहे हैं कि लेखक इस बार जब हिमालय की यात्रा पर गया तो इन नदियों का एक अलग ही रूप देख हैरान रह गया।
हिमालय पर पतली दुबली सी दिखने वाली गंगा यमुना सतलुज मैदान में उतरकर इतनी विशाल हो जाती हैं। इनके व्यवहार की चंचलता तथा उल्लास मैदानों में क्यों नहीं दिखाई देता? हिमालय की गोद में अटखेलियाँ करती उसकी इन बेटियों की बाल लीला देखकर लेखक को जितना आश्चर्य हुआ, उतना कभी किसी छोटी लड़की या नन्ही कली को देखकर भी नहीं हुआ था। आगे लेखक सोचते हैं, कहाँ ये भागी जा रही हैं? वह कौन लक्ष्य है जिसने इन्हें बेचैन कर रखा है? अपने महान पिता का विराट प्रेम पाकर भी अगर इनका हृदय अतृप्त ही है तो वह कौन होगा जो इनकी प्यास मिटा सकेगा? लेखक सोच में पड़ जाता है कि अपने महान पिता का विराट प्रेम पाकर भी यह नदियाँ क्यों अतृप्त हैं तथा किस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए ये बेचैन होकर भागी जा रही हैं। आगे लेखक कहते हैं, बर्फ जली नंगी पहाड़ियाँ, छोटे छोटे पौधे से भरी घाटियाँ, बंधुर अधिकताएँ यानी कि गहरी पहाड़ के ऊपर का समतल भाग, सरबज उपत्यकाएँ, ऐसा है इनका लीला निकेतन। खेलते खेलते जब ये जरा दूर निकल जाती हैं तो देवदार, चीड़, सरो, चिनार, सफ़ेदा, केले के जंगलों में पहुंचकर शायद इन्हें बीती बातें याद करने का मौका मिल जाता होगा। लेखक कहते हैं कि बर्फहीन पहाड़ियों, हरी भरी घाटियों और गहरी गुफाओं जहां इनकी बाल क्रीड़ा होती है को छोड़कर ये आगे बढ़ जाती हैं। आगे जाकर जब ये मैदानी जंगलों में पहुंचती हैं तो क्या इन्हें बीते दिनों की याद नहीं आती? कौन जाने बूढ़ा हिमालय अपनी इन नटखट बेटियों के लिए कितना सिर धुनता होगा। बड़ी बड़ी चोटियों से जाकर पूछिए तो क्या उत्तर में विराट मौन के सिवाय उनके पास और रखा ही क्या है। लेखक कहते हैं कि बूढ़ा हिमालय अपनी इस नटखट बेटियों के लिए ज़रूर परेशान रहता होगा, लेकिन यदि हम उसकी बड़ी बड़ी चोटियों से यह पूछे तो सिवाय मौन रहने के और कोई उत्तर नहीं मिलेगा। तो बच्चों, आज हम इस पाठ को यहीं तक पढ़ेंगे। आप आज पढ़ाए गए अंश का अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।